इसे नमस्कार दोस्तो जैसे किशना जैसिकाली दोस्तो मैं हूँ आपको उच्ट-टर फ्रैंड कुमार सत्यम स्वागत करता हूं आपका फिर से मेरे हिंदी यूट्यूब चैनल रूद्र मेडिटेशन दोस्तों कैसे आप सब उमीद करता हूं खुश होंगे सुखिय होंगे संपन्य हों तो दोस्तों नमस्कार जो है नमसकार मुद्र है यह हमारी भरभारत ही संस्कृती ही이라ate संस्कृती नमस्कार जब हम करते हैं तो हमारे बढ़ों को आदर सम्मान दरसाता है लेकिन नमस्कार के पीछे दोस्तों एक एक्क्यू प्रेशर पद्धिती और साथ में इसी कुछ व्यज्ञानिक तथ्य भी है इसका हमारी सरीर में बॉडियें बहुत ही अजब तरीके से इफेक्ट पड़ता है तो दोस्तों आज भी आपके सामने को जैसे नमस्कार के मंत्र लाया हूं यदि जिसे आप जाब कर लेते हैं जाब बहुत कम है दोस्तों ज्यादा ज्यादा आपको सुबिछ चार टाइम लगेगा लेकिन इसका जो रिजल्ट होता है बहुत ही बहतरीन प्रक्त होता है तो दोस्तों सबसे पहले आपको यह बताऊंगा कि हमारे हिर्दय में जब हम दोनों हाथों को जोड़ देते हैं तो यह दोनों हाथ हमारे हिर्दय में आते हैं और हमारे सीने में जो होता है य ब्रहमाण्ड की जो सारी एनर्जी होती है यह यहां पर विध्वान होती है यह दिवे प्रकास माना जाता है। गरंतों में लिखा हुआ है कि मनुस्य के हृदव्य में एक बहुती दिवे प्रकास होता है जो पिस एक सर्म अरजित करते हैं। और जब दोनों हातों को हम जोड़ते हैं नमस्कार करते हैं तो हमारी दसों उंगलिये को दार जब यह दसों उंगलिया यह तंत्रिकाई जो हमारे जोड़ जाती हैं और इन्हीं दोनों हातों को हम सीने में रखते हैं तो ब्रम्हान की एक जो सकरात्मत ऊर्जा है वो हमारे सर प्रेसर पत्दिती में कहा गया है कि दोनों हाथों को जोडते हैं तो इन में एक प्रेसर बढ़ता है जब दोनों हाथों को जोड़ देते हैं तो इन दोनों उंगलियों के थूरू हमारे हाथों से एक प्रेसर बनता है जिसके दोरह हमारे कान मस्तिस्क और आखों पर थोड़ करने की यह संस्कृति मनाई है के यूद के इसका वैज्ञानिक कारण है है अब इसी के द्वारा हम यहिए कुछ मंतरों का चैंट कर लेते हैं तो इसमें यह धनी होती है उसके द्वारा जो energy निकलती है अब दोस्तों ध्ञानि कि सब्सक्राइब कि यह हमारा हिल्दा भी मजबूत होता है और एक चीज हो जो झाली बजाने की बिछी में एक विज्यानिक कारण है, जोलग भी शुगर से परिशान है वो कम से कम दस महिट तक पूरी ताकत से जब उल्टे हाथ में ताली बजाएगे तो काफियत तक उनकी सुगर कंट्रोल हो जाएगी दोस्तो सनातन धर में एक विज्ञान है तो दोस्तो मैं कुछ आपको ऐसा मंत्र दूंगा मैं आपको दस मंत्र दूंगा आप दस में से एक मंत्र भी ले सकते हैं दो मंत्र भी ले सकते हैं तीर में ले सकते हैं चार भी ले सकते हैं आपको जितना समय है आप उसके हिसाब से आप मंत्र ले सकते हैं आपको एक मंत्र को नमस्कार की मुद्र में खड़े हो करके आपको चार बार यानि कि चार टाइम में आपको मंत्र का जाप करना है तो आपको एक सुबह जब आप सुबह में उठेंगे तब आपको इस मंत्र का जाप करना है पांच बार अगर आप दो मंत्र ले रहे हैं तो पांच बार पहला मंत्र पांच बार दूसरा मंत्र अब यदि आप तीर मंत्र जाप कर रहे हैं तो एक बार पांच मंत्र पहला मंत् सब्सकर नमस्कार की मुद्रा में जब सुबहु है करेंगे तो आपको सुबह उठकर के हाथ पैर धो लेना है साधी साथ ब्रस बगएर कर लें थोड़ा सा साप सुत्रे हो जाए उसके बाद में आपको इन मंत्र का चैट करना है यानि कि जाप करना है तो संपूर्ण जानकारी बताने से पहले दोस्तों आपको बता दूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीन ग्रंथो में जो खास उपाए गूर्दम रहस तोने टोटके इन सभी की जानकारी आपको प्रदान करते हैं अगर आप बंश प्रकारी में रुची रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए साथ ही साथ बैल आइडं या बरिंगे अपो स्क्रीन में देख जाएंगे और में भी आपको देख जाएंगे तो सबसे पहले आपको सुबह उठना है अपना जब बिना नहाई भी आप इस मंदर का जाप कर सकते हैं जो लोग सुबह नहां लेते हैं उनके लिए अच्छा है और जो लोग सुबह नहीं नहां पाते हैं तो हाथ पैदो कर भी इस मंदर का ज धङे धी बंको सीधी किसी इंदीमेश साथ सीधे खड़ी होते हैं बढ़े साथ चक्रों में एक सांत घॉक्षा याने कि प्राण कि यह होुती है वह सब कि प्रवाहित होने लगती है नमसकार की मुद्ड़ा जो होती है दोसको मसकर की मुद्रा में हमारे दस हो लेगे तंद्र होते हैं यह जोड़ जाते हैं तो आकास से जो दिव और्जा होती है वह हमारे हाथों के जरी हमारे हिदय में प्रिवेस्ट करती है यदि हम जोडते हैं, तो उस समय हम ज़्यादा क्लोध रही कर सकते, ज़्यादा बोल नहीं सकते, तो यह हमारे एक तरफ से दिमाग को तेज करने के लिए, आखों को तेज करने के लिए, कानों को तेज करने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए भी यह मुद्रा है, तो दोस्त नीचे साथ परबाही तो गर्दन सीधी तब इस मंतर को जाग करना है मंतर सुने लीजे दोस्तों आपको स्क्रीम में भी दिखजाएगा पहला मंत्र है दोस्तों ओम धनाय नमहा आप चाहें तो इस एक मंत्र के जाप कर सकते हैं उसके बाद में है ओम धनाय नमु नमहा तीसरा है ओम लक्ष्मियाय नमु नमहा ये चौथा है अब पांचवा है ओम लक्ष्मिनारायन नमहा चयटवा है ओम नमु नमहा अब इन में से दोस्तों आपको एक सुबह में आपको जाप करना है, अगर आप एक मंतर ले रहे हैं, तो आपको एक मंतर को पांच बार जाप करना है, नमस्कार की मुद्रा में, अब दो मंतर ले रहे हैं, तो उसी मुद्रा में पहले एक मंतर को पांच बार चैंट करेंगे, फिर दूसरे मंतर को चैंट करे है अब दूसरे टाइम जो वो दोपहर को ढूरा हैं दोसतो अपनी शक्तीनों सा देख लिए आप में कि तो 5 बार आपको जाब करने हैं। उसके बाद संध्याकाल में यह बहुत ही सिरुत हैं दिन का अंत और रात्री की सुरूवात इस समय कहा करताओं का वास होता है और पश्चिन दिसा जो होती है यहां पर दैत्यों का वास माना गया है और सूर्य भगवन पश्चिन दिसा से जब गुजरते हैं वहांपे दैत्यों से युद्ध कर रहे होते है इसलिए दोस्थ प्रतिष्टत धन दौलत सब कुछ प्रतान करते हैं तो आप इसे इस ध्यान दें कि जो गूगल पर सच करें कि सूरज डूबने का समय क्या है तो सूरज डूबने के पंदर मिनट पहले आप इस क्रिया को सुरू करते हैं तो इसमें कुछ बहुत जादा अच्छा फ़ल मिलेगा सूरज जब डूब रहोगा आप टाइम देख लेंगे कि सूरज अगर छे बज़े डूब रहा है तो पांच वच के पैतालिस मिनिट में इस मंतर का जाप सुरू करते हैं और उसके बाद में रात्री में आपको इस मंत कोई एक मंतर ले रहे हैं तो एक मंतर को ही आपको जाप करना है और दोस्तों एक चीज़ और याद रखें यदि आप एक ही समय में इसका जाप करते हैं अगर आज आपने सुबह 8 बजे किया कल 20 को 8 बजे करेंगे परसो भी सको 8 बजे करेंगे तो इसको दुगना साम को आप कर रहे हैं साम को दोस्तों आपको यह करना है कि सूरज का गूगल में सर्च करके कि सूरज जुमने का टाइम क्या है और रात्री में जो कर रहे हैं आगर 9 बजे कर रहे हैं 10 बजे कर रहे हैं साड़े 10 बजे कर रहे हैं तो उसी टाइम भी करें लेकिन संध्याका देख लेगे तो दोस्तों ये धन प्राप्ति के कुछ उपायत है जो मैंने आपको बताया अगर जनकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए साथ ही साथ कमेंट वाक्स में जैशी किष्णा जैशी काली जरूर लिखिए इससे माताराणी की और द्या जैशी किष्णा जैशी काली आप प्राप्तों परिबार हमेशा स्वस्त्र है सुखी रहे संबंद रहें